जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको लौंग का बहुत ही चमत्कारी उपाय बताऊंगा। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है और नवरात्रि में किसी भी दिन यह उपाय कर सकते हैं। इस उपाय के करने से हर मनोकामना पूरी होती है। माता के सामने यह उपाय बहुत ही प्रभावशाली है और नवरात्रि में विशेष रूप से यह उपाय किया जाता है। माता के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं, अखंड जोत आप जलाते ही हैं, और गाय का उपला, पांच बतासे, कुछ लौंगें, यह सामान लेकर के आप तैयार रख लें और माता के सामने ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आपको यह उपाय करना है। उपाय बिल्कुल साधारण है। उपला कपूर के साथ में माता के सामने जलाएं। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे स्वाहा इस मंत्र को बोलते हुए बतासे में दो लौंग लगा करके और वह माता के सामने उस अग्नि में डालते जाएं, इस मंत्र का जाप करते हुए। उसके बाद में आपको जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवादात्री स्वाहा स्वधा नमस्ते इस मंत्र की माला करनी है अपनी मनोकामना बोल करके। उसके बाद में लौंग की माला बना करके 108 लौंग की माला बना करके और माता को अर्पण करनी है। लौंग की माला बना करके पहले तैयार रख लें। उसके बाद में एक लाल पुष्प जो गुलाब का डंडी समेत होता है वह माता को अर्पण करना है और कुछ मिठाई माता को अर्पण कर दें। उसके बाद में आपको माता के सामने हाथ जोड़कर के क्षमा याचना करनी है और अपनी मनोकामना के लिए विनती करनी है। यह साधारण सा उपाय दिखने में बहुत ही साधारण उपाय है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा है। उसके बाद में पीपल वृक्ष के नीचे एक दीपक जला करके सात परिक्रमा करें। बस ये छोटा सा उपाय आप कर लें और फिर देखें इसका चमत्कार। सारी मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाएगी और माता रानी की कृपा आपको प्राप्त होगी। ये उपाय बिल्कुल गुप्त रूप से करें और किसी को भी ना बताएं। जल्दी ही जो भी मनोकामना से उपाय करते हैं, संतान, धन, सुख, समृद्धि, नौकरी, हर चीज की प्राप्ति होती है। बहुत ही चमत्कारिक उपाय है। जय माता दी।